अगर आपके जीवन में सफलता आने वाली है ना, तो ये कुछ खास संकेत आपको ज़रूर मिलेंगे। ये संकेत साइंटिफिक भी हैं और spiritual भी हैं, तो ध्यान से सुनिएगा जो भी इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ। तो इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। Hello and hi to all my beautiful people, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी बहुत अच्छे हैं, खुश हैं, पॉजिटिव हैं, खुद का ध्यान रख रहे हैं एंड सबसे इम्पॉर्टेंट कि आप सभी बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं और अपनी अपनी सोल पर्पस की ओर आगे बढ़ रहे हैं। आज की इस वीडियो का टॉपिक है कि अगर आपके जीवन के अंदर सफलता आ रही है, चाहे किसी भी फील्ड में, हो सकता है आप बहुत टाइम से जॉब के लिए मैनिफेस्टेशन कर रहे थे, वर्क कर रहे थे और सफलता नहीं मिल रही थी, तो कुछ संकेत है जिससे आपको कंफर्म हो सकता है कि आपकी जॉब अब मिल सकती है। रिलेशनशिप या हेल्थ, जो भी चीज़ें आप मैनिफेस्ट कर रहे थे, मनी या फिर ग्रोथ। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बट चैनल पर आप नए आए हैं, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। बगल में बेल आइकन होगा जिसे ऑल पर प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और सबसे पहले आप उसे वॉच कर पाएँ, या चैनल से रिलेटेड कोई भी न्यू अपडेट आए तो आप उसे सबसे पहले जान पाएँ। अक्सर मैं लाइव आती रहती हूँ और जब भी मैं अब लाइव आती हूँ तो आप लोगों को फ्री रीडिंग जरूर देती हूँ, वो भी लाइव। तो ये बहुत बिग अपॉर्चुनिटी होती है, क्योंकि जब आप लाइव किसी के एनर्जी से कनेक्ट होके रीडिंग देखते हैं तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ मैसेज तो आपको ट्रू मिल जाता है। गाइस, बहुत जल्द मैं रीडिंग वाला एक चैनल ओपन करने जा रही हूँ, तो बस इसलिए बताया क्योंकि आप लोगों का प्यार और सपोर्ट चाहिए, ताकि उस चैनल पर भी आप सभी विजिट करें और खूब सारा प्यार दें, खूब सारी ब्लेसिंग्स दें और अपने अपने लाइफ के लिए हमेशा सही गाइडेंस लें। इसके अलावा मैंने काफ़ी टाइम पहले यानी 8 अगस्त को एंजल थेरेपी कोर्स लॉन्च किया था। आप सभी को मैं वो कोर्स टेलीग्राम पे दे रही थी। सबकी लाइफ में कुछ ना कुछ पॉजिटिव चेंज ज़रूर आया, सबके एक्सपीरियंस बहुत अच्छे रहे, सबने अपनी अपनी सक्सेस स्टोरीज शेयर की और अभी भी लोग ले रहे हैं, और जो लोग भी ले रहे हैं उनके लाइफ में भी मिरेकल्स हो रहे हैं। चाहे आपको हेल्थ की इशू है, रिलेशनशिप प्रॉब्लम है, मनी प्रॉब्लम है, जॉब प्रॉब्लम है, आपकी लाइफ में ओवरऑल जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उन सब का सोल्यूशन आपको एंजल थेरेपी के अंदर मिलता है। करना क्या है, आपको ये जर्नी शुरू करनी है और शुरू करने के साथ इसमें कंसिस्टेंसी चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने शुरू में एक्शन ले लिया, बहुत मजा आ रहा है और उसके बाद छोड़ दिया। तो अगर आप छोड़ेंगे तो वो तो एक एनर्जी है, उनके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं, वो भी आपको छोड़ देंगे। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अपनी जर्नी को कंप्लीट करें। आप जानते हैं कि किस तरह से आपको संकेत मिलने शुरू होते हैं जब आपकी लाइफ में सक्सेस आने वाला होता है। तो पहले हम साइंटिफिकली समझेंगे कि जब आप किसी भी चीज के लिए कंटिन्यू मेहनत कर रहे हैं, क्योंकि किसी भी चीज में कंसिस्टेंसी बहुत जरूरी है, और अगर आप उन लोगों में से आते हैं जो अपने काम को बहुत ईमानदारी से और कंसिस्टेंसी के साथ करना जानते हैं, तो यकीन मानिए कुछ ही टाइम में आपकी एनर्जी चेंज होने लगती है और आप अपने विश की तरफ इतना ज़्यादा फोकस रहने लगते हैं कि जो भी आपके आसपास की चीज़ें हैं वो ना चाह के भी आपके फेवर में आने लगती हैं, चाहे वो इंसान की बात कर ले, चाहे हम सिचुएशन की बात कर ले। और यहीं पे आपसे कनेक्ट होती है स्पिरिचुअलिटी, यूनिवर्स, एंजल्स, आप जिन्हें भी मानते हैं, क्योंकि साइंस और स्पिरिचुअलिटी बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है इन दोनों में। जब आप अपने काम को ईमानदारी से करते हैं ना, तभी यूनिवर्स आपसे बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, क्योंकि उन्हें भी ऐसे लोग ही पसंद होते हैं। जब हम ध्यान से चीज़ों को देखेंगे ना, समझने की कोशिश करेंगे, तो आप देखेंगे कि कभी भी सूरज निकलना नहीं भूलता। एक पल को इंसान भूल सकता है अपने विश को या अपने काम को, अपनी कंसिस्टेंसी को। क्या सूरज भूलता है? क्या मौसम भूलता है? पृथ्वी भूलती है? जितने भी ग्रह हैं, क्या कभी वो लोग अपना कार्य करना भूलते हैं? नहीं, वो कंटिन्यू अपने काम को कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि क्योंकि अगर उन्होंने अपने काम को कंटिन्यू नहीं रखा तो प्रलय आ सकता है। हमारे काम रोक देने से या कंटिन्यू रखने से प्रलय तो नहीं आएगा, लेकिन हमारे जीवन में बहुत सारी रुकावटें जरूर आ जाती हैं। तो इसलिए आपको ये जानना है कि आपकी wish Puri होगी या नहीं, आप सक्सेस से कितना दूर है, सफलता आपके जीवन में कब तक आ जाएगी, ये सारे संकेत आपको तभी मिलते हैं जब आप अपने काम पर फोकस रहते हैं, कंटिन्यू अपने काम को करते रहते हैं। अब जब आप पूरी ईमानदारी से अपने काम को करने लगते हैं तो साइंटिफिक तरीके भी हैं कि आपको संकेत मिलने लगते हैं। जो लोग आपकी लाइफ से चले गए होते हैं वो लोग भी आपसे कनेक्ट होने लगते हैं, आपकी मेहनत को देख के आपसे इंस्पायर होने लगते हैं, क्योंकि जब आप मेहनत करते हैं तो धीरे-धीरे आपकी लाइफ में अपॉर्चुनिटी आती है, सफलता मिलने लगती है और फाइनली यूनिवर्स आपको हर जगह से संकेत देने लगते हैं। अगर आपको सक्सेस मिलने वाली होगी ना किसी भी फील्ड में, तो उससे रिलेटेड सेम चीजें आपको बार-बार दिखेंगी, चाहे वो जॉब हो, चाहे वो मैरिज हो, चाहे कोई पर्सन हो, मतलब सेम चीज आपको इतना बार रिपीट होके दिखने लगेगा कि आपको नहीं भी पता होगा इन सब चीजों के बारे में ना, तो कहीं ना कहीं आप सोचने पे मजबूर हो जाएंगे कि ऐसा हो क्यों रहा है, ये तो मेरी विश है, ये तो मैं मैनिफेस्ट कर रहा हूँ या कर रही हूँ, सेम चीजें बार-बार क्यों दिख रही हैं, बार-बार मेरी आंखों के सामने क्यों आ रही है? तो इस क्यों का आंसर है कि आपकी विश भी बहुत जल्द पूरी होने वाली है। तो आपको बताया जा रहा है कि आप तैयार रहिए, उस ऊर्जा में आइए कि जब आपको आपकी विश मिले तो आप डिजर्विंग हो। ऐसा नहीं कि यूनिवर्स ने जो देना था दे दिया, अब आप संभाल ही नहीं पा रहे हैं। इसलिए पहले आपको संकेत दिखाए जाते हैं, उससे पहले आपका टेस्ट लिया जाता है। तो अगर इस तरह से संकेत मिलने लगे हैं ना, सेम चीजें दिख रही हैं, आपके सामने कोई पर्सन आता है सेम चीजों के बारे में बात करता है, कोई साधु संत आता है वही आशीर्वाद देता है जो आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं, तो ये सारे संकेत होते हैं कि कॉन्ग्रेचुलेशन, आपकी विश आपकी लाइफ में बहुत जल्दी आने वाली है। तो तैयार रहो, आ जाओ रिसीविंग मोड में। तो ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना, और अगर आप इसका पार्ट टू चाहते हैं तो ज़रूर बताइएगा, मैं बहुत जल्द अपलोड कर दूंगी। और जिन लोगों को एंजल थेरेपी कोर्स ज्वाइन करना है, प्लीज़ आप आज की जो मैंने दोपहर में वीडियो अपलोड की है उसे चेक कर लीजिएगा। फुल डिटेल मैंने दिया है उस वीडियो के अंदर, ताकि आपको कोई भी डाउट ना रहे और कुछ पूछो ना आप इंस्टा पे, सीधा आप कोर्स ज्वाइन करो। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुद का ध्यान रखिए, हमेशा मुस्कुराते रहिए, पॉजिटिव रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Always blessings, bye.